हलो दोस्तो नमस्कार प्रॉफिट गुरू चैनल में एक बार नए मार्किट अप्डेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूँ दोस्तो आज फिर हम N.S.C की टॉप नंबर वन कंपनी जिसका नाम है रिलाइंस उसके रिलेटेट चेर्चा करने वाले हैं दोस्तो क्योंकि बहुत बड़ी नियूस आये क्योंकि बहुत बड़ी न्यूज ऐसी दोस्तों कि जो एक और बिजनीस है उसमें Reliance Industry एक अपने बिजनीस के साथ उसमें उतर सकती है और वो काफी अच्छे खासे investment के साथ उतरेगी और काफी अच्छा खासा revenue जेनरेट करेगी एक बार मैं फिर से बोलना चारा हूँ दोस्तों कि इसका impact आपको आज नहीं आज से 5 या 10 सल बाद देखने को मिलेगा नहीं तो आप बोलो कि सार हमने तो Monday को खरीदा हमको कोई moment नहीं देखने को मिला ठीके तो ये long term लंबे समय के लिए reliance को ये फाइदा मिल सकता है ठीके वो फाइदा किस प्रकार से मिलेगा वो definitely आप लोगों को बता हूँआ अब क्या होता है बहुत सारी news को क्या जिते भी investor ट्रेडर्स रहते वो उपर-उपर से देखके निकल जाते लेकिन उसका stock market से क्या relation देता है दोस्तों ये जानना बहुत important हो जाता है कि जो news आया वो news से reliance को क्या फाइदा मिलने वाला है क्या नुकसान होने वाला है क्या reliance गिर जाएगा अगर वो चीजे confirm नहीं हो रही है क्या अगर confirm होगी तो क्या reliance एक दिन में record बन जाएगा ये एसी सबी चीजे अपने को इस वीडियो में आज जाना है तो आप ठीक से free time में हो सके तो ही ये वीडियो देखना otherwise watch list में डाल दीजे फिरी हो free mind हो आपका तो ही ये वीडियो देखेगा तो चलिए सबसे पहले reliance का आज का performance देख लेता हूँ अब यहाँ पर price क्या है दोस्तों reliance का आप देख सकते हो last Friday को 233 रुपे पे बंद हुआ है करीबन 4 रुपे की तेजी रही है आप लोगों को पता है की momentum किस प्राकार से चल रहा है market का तो previous close देखोगे करीबन 289 रुपे का previous close open हुआ था 2314 रुपे से high लगारा 2319 रुपे 45 पे से and low लगारा 226 रुपे 55 पे से देखेंगे approximate तो आपको stock में करीबन करीबन 30 से 40 point से ज़्यादा का moment देखने को मिल रहा है आप देखोगे daily basis पे आपको इतना volume तो देखने को मिले जाता है करीबन 1 करोड 55 लाग 1 करोड 56 लाग 1 करोड 60 लाग यह तो daily basis पे volume रहता ही है अब यहाँ देखिए कोई भी traders ने stock को यहाँ पर क्या low लगा है stock ने 226 मार्च को 806 रुपे पे तो किसी भी traders ने जब तेजी देखी होगी तो वो 900 रुपे से देखना चालू होगी यह 1000 रुपे से यह जादा जादा 1100 रुपे यह आकरी में बोलू तो 1200 रुपे इन चारो प्राइस के बीच में या इनके चारो के ऊपर ही किसी भी traders ने पीडिंग डाली होगी तो आज आप उसका portfolio देख लीजिए किस प्राकार से चमक रहोगा चाहे वो एक share हो या चाहे 1000 share हो जिसके बेस पर क्या profit मिल रहा होगा वो उसको ही मालूम है तो आप लोगों को पता होना चाहिए दोस्तों कि यह company पूरी तरीके से करजा मुकते ठीक वहीं से क्या है company के ओपर एक भी रुपे का करजा नहीं है वो हलका जो भी करजा है वो तो पूरी तरीके से उतार देगी वहीं से अभी आप लोगों के सामने news आई रहा है कि realize जो retail का business से उसमें भी करीबन 10% का stake बेच रहा है तो वहाँ से करीबन अगर मैं बात करूँ तो 70 से 80,000 करों रुपे का fund जोटा सकती है तो ये fund जो रहेगा वो company के business में बाटा जाएगा तो आप देख सकते हो इतनी शांदार company दोस्तो जहाँ पर देखा जाए तो पूरे business यहाँ पर आप लोगों को पता है कि retail, retail का जो business है लगबग अगर देखा जाए तो एक साल के अं delivery ली गई थी करीबन 63 लाग की delivery ली गई थी क्योंकि काफी important हो जाती है अगर आप देखोगे तो 41.54 की देखने को मिल रही है तो ये काफी चीज़े important है दोस्तो long term में check करने के लिए stock में investment करने के लिए जो भी traders है दोस्तो अभी बोल रहा हूँ news दिखाने से पहले कि नहीं लगने वाला है ठीक है अब चलिए जो news है उसके उपर लेके चलता हूँ दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ये गेम से related बात करने वाला हूँ ये तो बहुती सारे traders ने या investor ने operate किया होगा खेला होगा ठीक है इसका नाम है PUBG जो कि अभी अभी बारत में बेन हु लेकिन इसके उपर ही एक शांदा news निकल के है याँ वो news क्या निकल के है यहाँ पर आप देख सकते हो PUBG Unband in India मतलब PUBG का बेन हट सकता है और वो किस प्रकार से इस PUBG team up with Reliance Geo for Digital Partnership in India मतलब जो आप लोगों को पता है कि PUBG के अंदर जो चाइना के investor थे उनको यहाँ पर PUBG के honor ने अ आटा दिया है ठीक है तो जो Reliance है उससे यहाँ पर क्या करने वाला है यह partnership करने वाला है इंडिया के अंदर डवल से आने के लिए यह इसके पास एक बहुत बड़ी opportunity होगी तो क्या होगा दोस्तों कि आप लोगों को पता है कि PUBG अपने देश में कितना शांदा तरीके से growth कर Reliance Geo के साथ तो उसको कितना फायदा होगा यह तो आगे अपने को in future पता चलेगा लेकिन यह Reliance के तरफ से अभी कोई officially announcement नहीं किया गया है बस यह जो news आया है PUBG के तरफ से ही हाया है ठीक है अब आप लोगों को मैं सबसे पहले बताना चाहूंगा दोस्तों कि PUBG जो गेम है व को the South Korea Company सबसे पहले आप लोगों को बताए दिया कि जो South Korea Company इसी ने PUBG को launch किया ठीक है बित में का प्यूपल गेम मतलब popular गेम सोरी popular गेम कितना popular गेम है यह आप लोगों को पता यह player unlock मतलब जो चीजे है market में PUBG को लेके वो South Korea Company बोल यह बोलना चाह रही कि मैं मैं partner मतलब यह ए Indian Company से partnership कर सकती है ठीक है country gaming firm after the Bain in India Hindustan Time को मतलब जो news Hindustan Time के according निकल क्या है ठीक है after Bain in India तो वो यही बोलना चाह रहा है कि मैं एक यहां से क्या करने वाला हूँ Indian Company को acquire करने वाला हूँ क्यों कि मेरा जो game है मेरा जो popular game है वो इंडिया में double से चल सके ठीक है तो उसके लिए स Jio को देखा जा रहा है अगर Jio से यह confirm होता है तो यह अपने लिए काफी important बात हो सकती है दोस्तों अब यहां पर दोस्तों यह जो सब दे possibility ठीक है possibility partnership मतलब Indian Gaming Company मतलब और कोई सी भी हो सकती है यही नहीं कि दोस्तों Jio ही हो सकती है और कोई सी gaming company भी हो सकती है जिसमें काफी अच्छी तरीके से game को operate किया जाए game काफी जादा से जादा यहां पर PUBG double से popular हो सके इंडिया में तो उससे क्या है दोस्तों Jio इस line में सबसे आगे देखने को मिल रहे क्योंकि अभी अभी नया platform है काफी जादा इसमें investor है investor के साथ काफी अच्छा revenue है company का तो company भी जो रहेग यही एक और game बना हुआ है जिसका नाम है फिरी फायर ठीके फिरी फायर जो game बना हुआ है ठीके उस वो कोन के साथ partnership किया हुआ है पेटियम फर्स्ट गेम के साथ तो यहां पर आप देख सकते हो पेटियम फर्स्ट गेम बन आफ इंडियन लाज़ेस गेमिंग फर्म ठीके यहां पर देख सकते हो फिरी फायर ठीके जो company का नाम है फिरी फायर यही सबसे पापुलर गेम है पब जी के बाद तो क्या हो सकता है आगे कि इसको पीछे हटने के लिए मतलब यह तो आल्रेडी फिरी हो चुका है मतलब यह इसका पूरी चीज़े according to अगर देखें तो सब अगर आप देखो अब यही पर अगर आप देखो तो दोस्तो देख सकते हो रिलाइंस जियो केन गेटर पबजी लाइसेंस इंडिया मतलब यहां पर पबजी का जो लाइसेंस है वो यहां पर जियो को मिल सकता यह एक sources के दोरा एक report के दोरा आप लोगों के सामने यह news आ र बुल जाओगे कोई नहीं जब यह चीज मार्केट में एक्सेकुट हो जाएगी कमपणी के साथ एक्सेकुट हो जाएगी जब आपको असली पाफॉमेंट देखने को मिलेगा इन कमपणीयों का दोस्तो अब यही पर एक बार फिर से आप देख सकते हो क्या है according to report मतलब यह दोनों कमपणीयों के साइट से अभी कोई अनाउस्मेंट नहीं हुआ दक साउथ कोरिया कमपणी हैज डिस्क्लोज दर रेवेन्यू शेर मतलब कमपणी मतलब यह बोला जा रहा है जो रिपोर्ट के कोडिंग की कमपणी रेवेन्यू शेर करने के लिए भी तैयार है ठीके कितना पापुलर है अपने देश में यह तो आप लोगों को पता है कि सबको पीछे करके रिलाइंस एक बार फिर से मार्केट में इस चीज में कदम रख सकता है ठीके तो यह चीज को आप और भी डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के लिंक में भले ही प्रोवाइट कर दू कि इस चीज का मार्केट में क्या इंपेक्ट पड़ सकता है लॉंग टम में क्या इंपेक्ट पड़ सकता है दोस्तो अब दोस्तो आप फिर से यही बोलोगे कमेंट में कि सर इससे क्या रिलेटेट है कि पब जी अगर जी रिलाइंस के साथ टाइप होता है तो क्या रेविन सब कहीं न कई आपको Jio या Jio का साथ सब आपको पता Reliance Retail का कहीं न कई Aid में देखने को मिल सकता है तो वहाँ से भी जो चीजे Impact पड़ेगा कि सामने वाला Facebook चला रहा तो उस चीज को वहाँ पर Aid आएगा बीच में करने में तो यह सबी चीजे से इस प्राकार से फाइदा इस प्राकार से revenue जनरेट होता है company को लेके तो आप लोगों को फिर आगे चीजे बताने की कोई जरूरत नहीं है कि किस प्राकार से momentum होगा अब यहाँ पर क्या दोस्तो Reliance Jio है जो अपने user के लिए कुछ ना कुछ तो कर सकती है तो यहाँ पर आप देखना ठीक है Under the partnership Jio user who register for the PUBG Lite मतलब PUBG Lite पे अगर उसके customer register करते है ठीक है register करने के बाद क्या होगा दोस्तों उनको कुछ ना कुछ यहाँ पर क्या एक अच्छा कासा reward generate हो सकता है मतलब कुछ ना कुछ reward मिल सकता है या चाहे वो gold हो या पैसा हो कुछ भी हो मिल सकता है तो या Jio user के लिए भी काफी important हो जाएगा वो फटाक से जाएगे फिर यहाँ पर क्या PUBG Lite पे register होंगे और reward जितने का सपना देखेंगे तो already ज़्यादा चीजे चलेगी ज़्यादा revenue generate होगा तो यह सभी चीजे इस चीज में देखने को मिल रहे है दोस्तो जहां तक बात है कि जब तक यह confirm नहीं होता जब तक अपने लिए एक काफी important हो जाएगा अब यह चीज नहीं है दोस्तो कि अगर डील कनफर्म नहीं होती तो श्टॉक भड़ाम से नीचे आजाएगा 500-600 रुपे या 14-1500 रुपे कोई impact नहीं पढ़ने वाला दोस्तो हां अगर हां डील कनफर्म होती है तो उसका impact आपको long term में जरूर देखने को मिलेगा वो भी upside में, downside में नहीं upside में क्योंकि अभी एक दिन में इतना revenue नहीं generate हो जाएगा company के पास जो आपने mind में create करके रखा है long term में होगा, definitely होगा जो कि आप लोगों को पता है कि आगे Reliance ने 10-15 साल का यहां पर क्या planning बना चुका है कि कौन-कौन से नया इनको smartphone launch करना है क्या package देखना है, geo में, क्या retail में आप देखी सकते हो कि Reliance ने कितना बड़ा business अभी acquire किया है, पूरे all over India क्या आप लोगों को पता है कि future group का जो retail का business था, वो पूरे देश में retail king के नाम से जाना जाता था, अब वो ही retail king जाना जाएगा, Reliance के नाम से बिग बजार, नाम सुनते से ही customer दोड़ के आ जाते थे बिग बजार में ही हम किसी समान को लेने जाएंगे तो आप लोगों को पता है, अब वो बिग बजार, revenue generate को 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 करके देगा, Reliance को ठीक है, त्री डिरस अब दोस्तों, आप कहीं पर भी देखो कि आपको यही news देखने को मिलेगी PUBG Unband India, PUBG Reliance Geo for Digital Partnership सभी चीज़े आप लोगों को यहीं पर देखने को मिलेगी, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जो momentum generate होने वाला, वो कितना important रहने वाला है दोस्तो अब बाकी Reliance का performance तो हमें हर वीडियो में आप लोगों को दिखाता हो तो इसमें भी आप देखी सकते हो 6 मेनिक अगर return देखो कि तो support return कितना है, करीवन 130% का return आप लोगों को पता है, कोई भी trader सागर short term investment करना चाहता है तो definitely कर सकता है, momentum momentum generate करना चाहता है, तो वो definitely कर सकता है क्योंकि momentum आपको यह company में लगा अब यह नहीं है, दोस्तो company गिरती है ना, तो suddenly वहाँ से बापिस से अपना move ले लेती है, ठीके जैसे कि आपको दिखाया, अभी बाबन बिक्का लो 866 रुपय का लू लागा, तो suddenly अब यहां से अगर गिरेगे भी company कितने गिरेगी, 1800 रुपय और वही से फिर बाउंस बेक लेगी, तो सीधे 5000 टच करेगी तो company AC गिरती, एकदम से और AC चरती, AC नहीं कि company उपर से गिरना चालू हो रही है, तो गिरते जा रही है, कोई भरोसा ने company कब उपर जाए, ठीक है लेकिन यही company का क्या है, original performance मार्केट में, यह गिरती है और यह चरती है, फटाक से कोई मोका नहीं देती अभी भी आप लोगों को मोका नहीं देने वाली है अगर यह चालू हो गई, यहां से भागना दोस्तों तो मैं definitely बोल रहा हूँ, पांच यहार तक तो यह company definitely नहीं रुकने वाली ठीक है, तो जितनी जल्दी हो सके पच्चिस सो रुपे के पहले-पहले आप इसमें investment कर सकते हैं जो पच्चिस सो का level ने दोस्तों, इसके लिए बहुत important हो जाता है एक यह company जो आपको performance देगा और पैसा कमा के देगा, जो कि आप देख सकते हो छे मैने में आप लोगों के सामने है ठीक है, चलिए दोस्तों हमें वीडियो को close करता हूँ, वीडियो को close करते से हमें यही बोलूँगा, वीडियो आप लोगों को पसंद आया ता